और टाइम मेनेजमेंट आप पे डिपेंड करता है, टाइम होता नहीं है, टाइम किसी भी चीज के लिए निकालना पड़ता है, जो आप ये स्टुडेंट लाइफ में पहन ले रहे ना, ये कहने के फ्यूचर में आपको पे करने वाला है। अपना टाइम कैसे मेनेज करूँ, ये बहुत सारे कमेंट्स स्टुडेंट के आते रहते हैं, तो आज मैं आपके सामने इनी क्विश्टन का अंसाब देने की कोशिश करूँगा, कि कैसे आप अपने टाइम मेनेजमेंट को इन सब चीजों के साथ बहतर तरीके से करके अपने एक्जाम की ताहरी कर सकते हैं, तो अस भी हम वन भाइवन यहा पर पॉइंट को discuss करेंगे, तो सुर्ण पहला ही यहापर यहापर होता है, कि आपको एक्जाम के बारे में पूरी इन्फरमेशन होना जब्वी है, बहुत सारे चूड्ट क्रेक करने के बद आपको कहां कहां एड्मिशन मिल सकता जिसे मान लिजी आईटी से में तो आप कौन सी आईटी के इंदर आप जा सकते हैं वहां पर क्या स्पेशलाइजिशन है आप किसमें आप MSC करना चाहते हैं तो यह सब कुछ आपको पता होना जरूरी है अगर आप कई शादी भी अटेंड करने जाते तो यहसे प्लानिंग आप पहले कर लेते हों कि हां मुझे यह Δ्Reです पहनी है मुझा यह करना है मुझेवोह करना है सिभीलल सकते हैं हमें करो हापने की यह बारे में पूराब्रा की त्यारी कर रहे हैं तो उस एक्जाम के बारे में पूरी सबसे बड़ा टास्क होता है स्टूडेंट के लिए तुम आपको बताना चाहरो कि माल लीजे आप कॉलेज जा रहेंगे जब कोई क्लास नहीं हो रही होती या कोई इवेंट हो रहा होता तो आप एक से दो गुंटे टाइम निकाल के आप कुछ निकुछ तिस अपने क्लास के नदर जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ गुरूप बना लीजे जो कि इस एक्जाम की टायरी कर रहा है और गुरूप के साथ आप यूट्व पर अविलेबल है वह आप महाँ पर देख सकते हैं तो कहने कहीं समय को आपको निकालना पड़ेगा समय मिलता नहीं समय को निकालना पड़ता है और वह तभी निकलता है जब उसके लिए पैशनेट है राइट सो दिस वेरी इंपॉर्टन और थारड़ इन सरके नोर्स देलू में ये किताब पड़ लू में वो किताब पड़ लू इससों में बताना चाहरो बहुत सारे स्ट्रेंट एक्जाम की तयारी करते और इन चीजों में अपना समय खराब कर देते हैं आप जो भी कंटेंट आप पड़ रहें वो प्रॉपर होना चाहिए प्लस आपको लगता है कि यह सर ऐसे हैं जिनोंने बहुत अच्छे तरीके से पड़ा रखा है उस कंटेंट को आप प्रॉपर फोलो करिए क्वेस्टन लगाईए और मैनेज करें एक बार आपने वो पूरा कर लिया फिर दूसरी कंटेंट पर आप जाईए होता क्या है कि आ तीन अलग-अलग मेटरिल से पढ़ोगे तो आपका समय खराब होने वाला है तो यह थोड़ा ध्यान देने के जरूत क्यूंकि आप जब साथ में ग्रेजुशन भी कर रहे हैं एक्जाम की तहरी भी कर रहे हैं और साथ में दो तीन टाइप का कंटेंट लेके बिट हैं तो टाइम बहुत खराब करने वाले हैं तो इस वेरी इंपॉर्टेंट जिस भी एजुकेटर का कंटेंट आपको समझ में आ रहा है कि हाँ यह लगता है कि यह बहुत अच्छा पढ़ाते हैं मुझे इनका पढ़ना है एक बार उनका पढ़ लीजे अच्छे तरीके से कर लिज हैं जिसमें से तीन बचे हैसे हैं जो कि IITJM exam या CSIRnet exam की तैयरी कर रहे हैं तो आप उन तीन-चार बच्चों के साथ अच्छे से मैनज करें आपको कभी कि बैसा लगेगा कियार मेरी क्लास के 77 बच्चे हैं वो तो मज़े कर रहे हैं वो हर event में participant भी करते हैं वो मज़े भी करते हैं वो पिकनिक भी जा रहे हैं वो पिचरी भी देख रहे हैं यार हम तो कुछ करनी बात हैं तो दिन पर पढ़ते हैं पर इस्टुएंट जो आप यह पहने के फिचर में आपको पे करने वाला तो यह थोड़ा ध्यान देने के ज़रूत है और जहां पर लोग कम जाते हैं उसी शेत्र में ज्यादा ज्यादा स्कॉप्स होते हैं राइट हैना बहुत सारे बच्चे जो होते हैं जो पड़ाई नहीं कर रहा हो तर बाद में जब वो अपने ग्रेश्मिशन के पास सोच लें कि मुझे अब क्या करना है तो समय निकल गया होता बैस टाइम ही होता ह सी आपको इस एक्जाम की तेयरी करना स्टार्ट कर देना चाहिए है आपके क्लास के कि में स्टु्टें की तेयरी करना स्थ कर देगे तो आपकी एक्जाम की त्रतिष्ट है वो बढ़ जाएगा chances बढ़ जाएगा, तो this is very important. एक और सबसे बड़ी problem होती है student life में कि मां लिजे, college में आप हो और पढ़ रहे हो, किसी friend का birthday कभी कोई like शादी ब्याँ हो रहे हैं या फिर छोटे मोटे events हो रहे हैं वो CSIR net का subscription ले रहा, फिर मोटे तो हम बटा class क्यों नहीं अटेंग करी, बर सर college में पिकनिंग गया थे हैं, हम लोग इसलिए वहाँ चलेगे, time नहीं मिला sir में वो function अटेंग करा था, इसलिए में time नहीं मिला sir ये हो रहा, इसलिए time मिला, उनके पास पचास बहाने होते हैं, और वो regular पढ़ाई नहीं करते हैं, इसलिए वो exam correct नहीं कर पाते हैं, शुर्ण ये बताना चाहता हूँ हम आपको कि जो भी आप function कर रहे हो, कोई बात निक करिए, ऐसा नहीं कि college life को enjoy नहीं करना, पर कहने के balance बनाने के जरूत है, और कुछ ऐसी चीज़े हैं, जो कि unproductive है, जो आपको future में कभी कोई pay करने वाली नहीं है, आपको ऐसी चीज़ों से हमेशा दूर रहना है, क्योंकि जो भी आप IADJ में exam की तैयारी कर रहे हैं, CSIR की तैयारी कर रहे हैं, gate exam की तैयारी कर रहे हैं, ये future में आपको बहुत ज़दा pay करने वाले हैं, अगर आपने इन जो आपको अचीव करना चाहते हैं, तो उसके लिए बेटा महनत करना पड़ेगा, दो से तीन गंटा consistently देना पड़ेगा, यहां पर कोई बहाना नहीं चाहिए, क्यार मैं इस वज़े से class regular नहीं कर पा रहा हूँ, मैं regular study नहीं कर पा रहा हूँ, आप यह मत सोची की ये exam ऐस है, जो कि आपको एक दो महिने में result देंगे, इसके लिए consistent study बहुत important है, सो सुन जो last point है, वो बहुत important role play करता है, वो होता right motivation, right strategy, right approach, क्योंकि जब आप इस exam की तहारी कर रहे होते हैं, तो बहुत कम student ऐसे होते हैं, जो आपको नजर आते हैं कि इस exam की तहारी कर रहे होते हैं आप जो अपने college के teacher से बोलोगे कि sir मैं IAT gym exam की तहारी कर रहा हूं, sir मैं CSI or net exam की तहारी कर रहा हूं, sir मैं gate exam की तहारी कर रहा हूं, तो हो सकता, आपको लोग motivate कर देगे, बटा कोई मतलब नहीं है, पहले graduation कर ले, फिर बाद में करना, आप अपने friends से बोलोगे, तो बोले करना है, और मैं इस exam को क्रेक करके मुझे IAT जाना है, बहुत सारे बच्चों का 11-12 में बढ़ा dream होता है, और मैं IAT क्रेक करना है, मुझे IAT जाना है, पर यह जो dream है, यह graduation time पे कम नजर आता है, है ना, उनको लगता है, अरक तुम IAT जाने के chances बढ़ जाते हैं, अगर आप I जाता होता है, similarly CSIRNET, IAT exam के लिए इतने opportunities होती है, अभी CUCT का exam है, उसमें बहुत सारे इसी top universities हैं, जो की MSC करवारी, Master's करवारी, अकर इस exam की तहारी करोगे, जिसे माली जो जेम की तहारी कर रहे हो, तो आपके पैंडल दोती ने exam की तहारी हो जाती है, getting my point, और concepts clear हो जाता है क्योंकि जो आप college में पढ़ रहे होते हैं, वहाँ पर descriptive पढ़ रहे होते हैं, क्योरी पढ़ रहे होते हैं, पर जो concepts होते हैं, वो इन exam की तहारी के दोरान आपके clear होते हैं, तो आपको खुद को motivate होना पड़ेगा, बहुत सारे videos मैंने upload कर रहे हैं, तो आपको जो right path है, वो सबी exam के बारे मैंने proper information दरखी है, तो right approach और right path आपको पता करना है, तो इन सबी videos को आप देखके पता कर सकते हैं, last मैं आपको पुरी के पुरी playlist दिख जाएगी, सो सुन कैसा लगा आपको यह video, और मैं चाहता हूँ कि आप अपने exam की तहारी, बिल्कुल अपने graduation के दोरान करते रही है, आप यह मज सोचिए कि कितने लोग इस exam की तहारी कर रहे हैं, और मैं क्यू करूँ, यह तो करी नीरे मेरे friend, इसके चक्कर में पढ़ने के जरूत नहीं है, और time management आप पे depend करता है, time होता नहीं है, time किसी भी चीज के लिए निकालना पड़ता है, अगर इस exam को अच्छी गुरूफ मनाईए, उनके साथ discuss करिये, और जो लोगों ने IAT से अपना master's किया है, IAT से अपनी PhD करिये, या जो लोग इन exam की तहारी कर रहे हैं, उनसे आप बिल्कुल discuss कर सकते कि कैसे आप इस exam को crack कर सकता है, so thank you so much watching me, comment करके बताएए कि क्या आप अपने graduation के साथ साथ इन exams की तहारी कर रहे हैं, और आप कौन से exam की तहारी कर रहे हैं, please comment करके ज़रू बताएए, thank you so much watching me, like करे, share करें और चैनल को ज़रू सस्काइब करें, बारेवाद